हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में जो है creep, जिसे कि माइग्रेशन भी कहा जाता है और आम बोलचाल की भाषा में हम स्लिपेज भी कह देते हैं। Creep या माइग्रेशन का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है रोटरी किल्न में, अगर आप डी आर आई प्लांट में हो तो भी या फिर आप अगर सीमेंट प्लांट में हो तो भी। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको पूरा शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको प्रैक्टिकल वीडियो भी दिखाने वाला हूँ कि आखिर किल्न का creep कैसे मेज़र करते हैं, माइग्रेशन कैसे मेज़र करते हैं। दोनों एक ही चीज़ है और इसे ही स्लिपेज भी कह दिया जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि अगर आप किसी इंटरव्यू में जा रहे हैं, अगर आप एक मैकेनिकल फिटर हैं, फोरमैन हैं, इंजीनियर हैं, तो ये बहुत ही बेसिक सी चीज़ है जो आपको इंटरव्यू में जिसके बारे में पूछा जाता है। तो इसके बारे में आपको थोड़ा सा जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है।
तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूं।
वन थाउजेंड
से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक।
तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं कि आखिर ये creep होता क्या है, creep या फिर माइग्रेशन होता क्या है। तो इस चीज़ को समझने के लिए मैं आपको एक डायग्राम दिखाता हूँ, इससे आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। तो ये रोटरी किल्न का टायर के पास का, टायर शेल के पास का क्रॉस सेक्शन या कट सेक्शन व्यू बोल सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सबसे बाहर में है ये आपका टायर है, टायर रिंग है, ठीक है। उसके अंदर में आप देख सकते हैं नीचे में सबसे अंदर में जो है रिफ्रैक्टरी लगी हुई है। किस में लगी हुई है? किल्न सेल में। ये किल्न सेल है, ठीक है। रोटरी किल्न का सेल है जिसके ऊपर में रिफ्रैक्ट जिसके अंदर में मतलब रिफ्रैक्टरी लगी हुई है और किल्न सेल के ऊपर में चेयर पैड्स लगे हुए हैं। कुछ कुछ डिस्टेंस में थोड़ा थोड़ा गैप है, उसके बाद में चेयर पैड्स पूरे सर्कमफेरेंस पर लगे हुए हैं और उसके ऊपर में है आपका टायर रिंग, है ना। अब यहाँ पर देखिए जो आपका चेयर पैड है, जो किल्न सेल है, चेयर पैड है, वो नीचे के डायरेक्शन में अगर आप देखेंगे नीचे से डायरेक्शन में तो बैठा हुआ है, पूरा कांटेक्ट में है। लेकिन जो ऊपर का कुछ पोर्शन है, ऊपर का कुछ हिस्सा है जहाँ पर बिल्कुल भी कांटेक्ट नहीं है, किसमें? टायर टायर में और आपका जो चेयर पैड्स है उसमें बिल्कुल कांटेक्ट नहीं है। वहाँ पर एयर गैप दिया हुआ है, क्लियरेंस है वहाँ पर। और ये गैप, ये क्लियरेंस दिया रहता है क्योंकि थर्मल एक्सपांसन, जब भी हम किसी मेटल को हीट करते हैं तो वह एक्सपांड होता है और इसी वजह से जब आपका रोटरी किल्न जो है वो हीट होगा तो वो भी एक्सपांड करेगा, डायमेट्रिकली भी और लॉन्गिट्यूडनली भी। तो यहाँ पर डायमेट्रिकली एक्सपांड होगा, इसीलिए यहाँ पर क्लियरेंस जो है वो दी जाती है।
तो चलिए अब समझते हैं कि आखिर creep क्या होता है। तो देखिए यहाँ पर जब रोटरी किल्न रोटेट करता है तो क्योंकि यहाँ पर टायर शेल और टायर के बीच में गैप है, तो जब किल्न रोटेट करेगा टायर भी रोटेट करेगा, रोटेट होगा, लेकिन उसमें वहाँ पर उस क्लियरेंस की वजह से स्लिपेज होगी। यानी कि जब किल्न रोटेट करेगा तो टायर जो टायर है हमारा, टायर शेल के ऊपर टायर जो है वो स्लिप करेगा, यानी कि एक रिलेटिव मोशन होगा किल्न सेल का और टायर का। और इसी रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट को हम मेज़र करेंगे एम एम में, जिसे कि creep कहा जाता है। creep की वैल्यू ली जाती है पर रिवॉल्यूशन में, यानी कि एक रिवॉल्यूशन में कितने कितना स्लिपेज हो रहा है उसे कहा जाता है creep. तो चलिए समझते हैं आखिर कैसे मेज़र किया जाता है creep को फील्ड से। creep मेज़र करने के लिए फील्ड से आप एक चौक ले लीजिए और उस चौक को शार्प कर लीजिए ताकि आपकी मार्किंग जो है वो फाइन हो। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर टायर शेल है, ये चेयर प्लेट होल्डिंग पैड्स है, है ना, चेयर प्लेट को होल्ड करने वाला प्लेट है। इसमें हम एक लाइन खींचेंगे हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली टायर में ऐसे लाइन खींच देंगे, है ना, दोनों एक ही सीध में रहेगा दोनों लाइन। आपको मैं पास से दिखा रहा हूँ, आप क्लियरली देख पाएंगे। यहाँ पर मार्किंग करने के बाद आपको आपके किल्न को एक रोटेशन घूमने देना है और अगले रोटेशन में यही चीज़ उसी मार्किंग को जिस पोजीशन में आपने मार्किंग की थी वहाँ से आपको मेज़र करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे मार्किंग मैंने की है, दोनों लाइन यहाँ पर एक ही सीध में है। अब ये एक रिवॉल्यूशन घूम के आ चुका है वो पोजीशन मेरा। अब आप देख सकते हैं ये जो मैंने मार्किंग की थी दोनों ही लाइंस जो थे वो एक दूसरे के साथ थे, लेकिन क्योंकि टायर और आपका जो शेल के ऊपर टायर जो है वो स्लिप करता है इसलिए दोनों अलग अलग डिस्टेंस पे हो गए हैं, देख सकते हैं, है ना। यहाँ पर आपका टायर जो है वो कम डिस्टेंस कवर किया है थोड़ा सा, जबकि आपका शेल जो है वो ज़्यादा डिस्टेंस कवर किया है। तो ये जो डिफरेंस है, ये जो रिलेटिव मोशन है, उसे हम मेज़र कर लेंगे, जैसे कि मेजरिंग टेप में अभी मैंने किया। तो मेजरिंग टेप में जब हम मेज़र कर लेंगे तो जितना एम एम आएगा उतना एम एम creep आ रहा है आप बोलेंगे। जैसे कि एक और स्टेशन है, यहाँ पर हम देख सकते हैं एक रिवॉल्यूशन के बाद में यहाँ पर जो डिफरेंस आ रहा है आप देख सकते हैं, हमने मार्किंग यहाँ पे भी की थी और ये देखिए एक रिवॉल्यूशन के बाद यहाँ पर जो डिफरेंस आ रहा है एम एम में लगभग बीस एम एम के आसपास वैल्यू यहाँ पर आ रही है। इसी तरह से रोटरी किल्न में हर एक स्टेशन पर station A B C D चार टायर है आपके किलन में, तो चारों में creep की वैल्यू जो है वो ली जाएगी, मेज़र की जाएगी और इसे मेज़र किया जाता है समय समय पर। creep की वैल्यू बहुत ज़्यादा भी नहीं होनी चाहिए, बहुत कम भी नहीं होनी चाहिए।
किल्न टायर के इंटरनल सरफेस पर जहां पर चेयर पैड्स हैं उस सरफेस पर ल्यूब्रिकेंट्स भी समय समय पर अप्लाई किए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर रिलेटिव मोशन होता है किल्न सेल का और टायर का। तो फ्रेंड्स, इससे आपको समझ आ गया होगा कि kiln creep या फिर माइग्रेशन, जिसे कि हम स्लिपेज भी कह देते हैं, क्या होता है, कैसे मेज़र किया जाता है। तो ये था आपका प्रैक्टिकल मेथड। थ्योरेटिकली भी किलन के क्रीप को मेज़र किया जाता है, यानी कि फॉर्मूला के बेस पर स्टैंडर्ड कितनी वैल्यू आनी चाहिए क्रीपेज की, ये कैलकुलेट किया जाता है। तो उसे तो दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।